कौन है जो सपनों में आया कौन है जो दिल में समाया के साथ क्योंकि आपके लिए जरूरी है हम लोग जो प्रोग्रेशन यूज करने वाले जो केपो यूज करने वाले उसके बज़े से कौर्ण नजदिक पकड़ने पड़ते तो मैं गाते-गाते आप समझ पाएंगे ऐसे मुझे नहीं लगता तो मैं आपको गाने के साथ कौर् करेंगे तो उसमें भी आप जो है बारी किया थोड़ी सी जो है आप डूंड सकते और आप अपने इसाफ से परफॉर्म कर सकते ओके गाना एकदम आसान करने के लिए मैंने क्या डी फ्लाइट मैंना ओरीजनल की तो मैंने क्या किया फोर्थ नंबर के फ्रेट पे केपो लग आप बी सेवन के बाद में लगेगे थीन मेजर कॉर्ड सी मेजर वी मेजर एमेजर को यह तीन मेजर कॉक्ष और लगेगी दो माइनर कॉड जिसमें ई माइनर और ए मैशन्यों जान से देख लो दोफ तो स्ट्रमिंग पैटन एकदम आसान सा है त्री बीट का पहला एकदम स्टर्मिंग पैटन मैं ए माहिनर पकड़तां अब पैटन या या बीज सेवंध है साउंड आता है स्टर्मिंग पैटन सवज़ गे प्रैक्टिस मैं एक बार नीट करके, शुरुआत करते हैं, गाना जो है 27 पे, कौर्ट जैसा मैं नहीं बताया आपको 6 कौर्ट से और स्ट्रमिंग पैटन आपको याद रहेगा आप प्रैक्टिस किये हुँगे ऐसा में समझता हूँ तो गाना गाते-गाते कौर्ट कैसे पकेटना रहे यह मैं आपको समझता हूँ यह को B7 पे गाना शुरू होता है फिर B7 पे आता है मतलब B7 E minor और फिर B7 पे लैंड ओके फिर B7 पे शुरू होता है लू छुक गया आसमा भी सेम B7 E minor अब इश्क D major मेरा रंग C major लाया B7 यहां तक समझ गए मुखडा यह हो गया अब अंत्रा देखते उससे पहले ओप्रिया ओप्रिया में A minor लगेगी देखो ओप्रिया शुरूवात होता है E minor पे ओप्रिया A minor आता है E minor और फिर B7 पे खतम होता है समझ गए E minor A minor E minor और B7 वो पे ओप्रिया और फिर C major और B7 आयसा है प्रोग्रेशन बहुत प्यारा है आप ज्यान से देखना यह याद रखना अंत्रे पे आते अंत्रा देखो अंत्रा शुरू होता है E minor और कॉड्स जो लगती है वो E minor B7 A major chord लगती है और एक आखिर में अंत्रे के आखिर के लाइन में C मेजर लगती कैसे जिन्दगी के E minor हरिक मोड बी-सेवन पे मैं E minor मतलब जिन्दगी के हरिक मोड पे मैं E minor B7 E minor अब A major आता है गीत गाता चला जा रहा हूँ खतम होता है B7 पे ये लाइन जो है ये ये सेव आगे भी है जिन्दगी के हरिक मोड पे मैं गीत गाता चला जा रहा हूँ देखु दी का E minor आपस ये आलम ना पूछो E minor पे खतम हो गया मन्जिलों से बढ़ा जा रहा हूँ यहां तक आ गए मन्जिलों से बढ़ा जा A major रहा हूँ B7 अब क्या आता है E minor C major और B7 ताता है कैसे मन्जिलों से बढ़ा जा रहा हूँ ओके ये वो गया मुखडा वो प्रिया का जो जो आवाज हाई टोन में है वो उसके बाद में अंत्रा यही प्रोग्रेशन थ्रूआउट सॉंग है तो हम लोग एक दो एक दो वर्स करने की कोशिश करेंगे आगे गाना करते हैं लेकिन आप लोग नए हैं कुछ तो भी कॉमेंट करना और चलो दोस्तों एंजोय करते हैं वो बेल का बटन क्यों क्योंकि वो जो मैं गाना अप्लोड करूँ सैटरडे मॉर्निंग तो उसका नोटिफिकेशन आपको आ जाता है आट बजे तो आपके हिसाब से साटरडे संडे जब भी छुटी रहेगा आप आराम से घर में बैटके कर सकते हैं यह सबसे आसान तरीका दोस्तों मैं बोल रहा हूं आपको मुझे पता है आपको गाना याद है अच्छा लगता है लेकिन यह 80% बारकॉट पकड़ने पड़ते करके आप लोग इसको आवाइड कर रहे थे लेकिन आभी आवाइड मत करो बिलकुल भी क्योंकि इतना आसान गाना इतना प्यारा है तो चलो शुरू करते बी सेवन से कौन है जो सपनों में आया कौन है जो दिल में समाया लो जुक गया आसमा भी इसक मेरा रंग लाया कौन है जो सपनों में आया कौन है जो दिल में समाया लो जुक गया आसमा भी इसक मेरा रंग लाया ओ पिया ओ पिया जिन्दगी के हरिक मोड़ पे मैं गीत गातां चला जा रहा हूँ दे खुदी का ये आलम न पुर्थू मन्जिलों से बढ़ा जा रहा हूँ कौन है जो सपनों में आया कौन है जो दिल में समाया जो जुक गया आसमा दे विष्ट मेरा रंग लाया ओ पिया जिस्म को मौत आती है लेकिन रूह को मौत आती नहीं है इस्क रोशन है रोशन रहेगा रोशनी इसकी जाती नहीं है रोशनी इसकी जाती नहीं है कौन है जो सपनों में आया कौन है जो दिल में समाया जो जुक गया आसमा दे विष्ट मेरा रंग लाया ओ पिया ओ ग्रिया थैंकी दोस्तों अच्छा लगा तो शेयर करना सब्स्क्राइब भी जरूर करना मिलते आगले सैटेड़े आगले लेशन तब तक के लिए थैंक यू शुकरिया यू बड़गर्द आगले मिलत हे विदक यू जरू जरूर करना。 को ए knife को जरूर झाल रंग समों म heavens. म जर खब कैंना झाल